पहला जो उसका जो खंबा था उसे गिरा दिया गया है यानि बुल्डोजर एक एक करके इस पूरे अवयाद निर्मान को आपको असी आ लिए आप लॉचिक ऐसा दे रहे हैं अंग्रेश साथ में क्या बोला है यह ना कि इसके घर को उचार देने के काम कहां से सब्कार हो के है बताईए आप रिजवान एहमद साब इंक्रोच्मेंट तोड़ने की बजाए इनके हिसाब से पूरा घर तोड़ देना था और वो जो सोसाइटी है उसमें नीचे से ग्राउंड फ्लोर काटके निकाल देना था को इस चैतान की तरफ से सुना ही नहीं दे मुझे अरे भाई उन्होंने आपको इंतेलिजेंट वेक्ति वोला आपको कुछ और गाली थोड़ी दिया था वो कह रहे हैं कि अगर कोई इलीजल कंस्रक्शन कर रहा है और साड़क पर दुकान लगा लेगा तो उसके विए नोटिस देना जरूरी नहीं होता है अचा आप शैतान बोले हैं यह परसनल कमेंट नहीं है आप दूसरा शैतान है यह कहां से आप लोग सर्टिफिकेट लेकर गूनते हैं बाई मुझे समझ में नहीं आता है किसे जाहिल के रहे हैं आप वकिल साथ अब इसमें भी आपको डाउट है कि बाकी पैसले किसको कहा जा रहा होगा जियाई साथ बाबा बुन अच्छा इसमें बाबा बुदियन और किसे पूछो किसे हैं जनाब तो साथ तियागी पर हो रही थी चाहा कि तियागी का कैसे योगी बाबा ने घर भी तोड़ा गरूर भी तोड़ा लाके मीडिया के सामने खड़ा कर दिया और इसी तरह की इसी तरह की कानून विवस्ता एक पूरे परदेश में मिसाल बनती है कि कैसे ऐसे गुन्डों की कबर तोड़ी जाती है और कैसे इनका है इंकार दोड़ा जाता है पहले इस पर में क्या बोला वो सुन लीजे लेकिन आज की वीडियो का नाम है त्यागी की छोड़ो इन जाहिलों की सुनो इतना महत्पून डिबेड था कानून विवस्था को लेके डिबेड था पर भाई बंदों ने ऐसी ऐसी बाते करी इन लख लोजर चलता है पर एक और बात बड़ी इंटरिस्टिंग सुनी थी मैं यही देख रहा हूं कि वो लोग अब कहां छुपे हैं याद है यह हम लोगों को कानून पढ़ाया जाता था कि आप ऐसे नहीं चला सकते सम्विदान खत्रे में हैं पहले शो कॉस दिखाओ फिर भी नहीं था कोई शोकॉस भी नहीं था यहां सिर्फ गुंडागर्दी थी त्यागी यह भूल गया था कि यह योगी का परदेश है और अगर आप कलपना करिए यहां तो गाली गलोज करी और एक धक्का दे दिया धक्का जो देखने में आया है आप कलपना करिए कि इसके बेजे हुए गुंडे त्यागी के जो एक दिन बाद आए वो कहीं पत्थर चला देते कहीं वो पेट्रोल बम चला देते तो क्या होता तो तो शायद सुकर है कि ये इसका नीचे का घरता अगर उपर का होता तो पुरा मालाई गिरा दिया जाता तो इन लोगों को अपनी अप योगी जी के दो वो हैं करन अर्जुन दाया हाथ बाया हाथ क्या लाबदारी वर्ग और कानून विवस्था और इन दोनों चीजों को योगी जी कभी भी छिन्बिन नहीं होने देंगे चाहे सामने वाला कोई दूबे हो कान पुरका या त्यागी हो या रह्मान हो या तेकाने लगा दिया उसके हैंकार को ठिकाने लगा दिया और उन लोगों को भी ठिकाने लगा दिया जो कहते थे बुल्डोजर चलने से पहले नोटिस देना जरूरी है अब इसमें तो जाहिल और विपक्ष फस गया अब जाहिल क्या बोलें अब जाहिल अगर आज योगी जी के बुर्डोजर चलने की वावा कर देंगे तो उनको तो पता है ना कि आगे जाके पत्थर चलाने पर फिल बुर्डोजर चलेगा तो वह भी बिना नोटिस के चलेगा तब वहां क्या करेंगे तो आज भी त्यागी का इंडिरेक्ली सपोर्ट करते नजर आ रहे थे और इधर उधर की बाते कि अगर दिखाने के लिए घर तोड़ा है तो कोई फाइदा नहीं पीड थप थपाने के लिए घर तोड़ा है तो को नहीं यार ये क्या क्या बोलते हैं और ये इस्लामिक स्कॉलर कहलाते हैं और फिर कहते हैं कि मैं शैतानी हसी हसता हूँ अरे यार शैतानी हसी ना हसूँ तो क्या करूँ टेबल पर मारके डिबेट में ऑन कैमरा अपना सर फोड़ लूँ क्या सुनो ये मुंबई का लशकर जा साह, आप सुपरीम कोट की बात कर रहे हैं, उसी सुपरीम कोट ने क्या बोला, कि हम ब्लैंकेट बैं नहीं लगा सकते, बुल्डोजर चलने तो बोलिए ना बीजेपी के स्पोक्सपर्सन से बुलवा दीजिए जो भी अगर आपके पैनल पर है कि आज से कोई नोटीस पीरियट फॉलो नहीं होगा और वो दिम भी याद कर लीजिए जब एक चीफ पिनिश्चर उत्रप्रदेश का पार्लेमेंट में आसू आसू रो र अच्छे की तरह चिला रहा था गुहार लगा रहा था कि मेरे साथ अन्याय हो रहा है मेरा जीना हराम कर दिया क्या है कौन था वो यही मानेवर योगी जी थे अरे अब आप कहां चले गए और कहां से कहां बात चली ठीक है हर्शवर्दन जी और जियाई साब मैं आपके पा बोलेगा तो वो तब क्या बोलेगा अगर आज योगी की वावा कर देगा तो कल हाए हाए करने में आसानी नहीं होगी तो यह बंदा इंडा रिकली त्यागी को सपोर्ट कर रहा था और इसको जाहिल को समझाने के लिए कि प्रभू जाहिल तुम हर जगा नोटेस अनेवार ये नहीं होता हर तरह के अतिकरों में नोटिस अनेवार ये नहीं होता मैंने अपनी बाद रखी और इसको पड़ा लिखा बोलके रखी वैसे रखी तो तथाकति बोलकी थी बस रूट गया बाबा बेबी रूट गई देखो क्या हुआ सुशान भाई थैंक यू वेरी मज़ के आपने शो में बुलाया और ऐसा और ऐसी दलील मुझे सुनने को मिली एक पड़े लिखे आदमी से that I had a very good laugh नंबर वान नंबर टू अगर रिज्वान एहमद किसी सडक पर चिकवे की दुकान खोल लेंगे तो उनको वहां से हटवाने के लिए नोटिस देना जरूरी नहीं है ये इस सथाकतित पड़े लिके व्यक्ति को बता दीजे ठीक है हर्षवर दंत्रिपार्टी लेगे सुषान जी सबसे कोई कमेंट हुआ तो मुझे मुझे छोड़ना पड़ेगा कोई पर्सनल कमेंट इस शैतान की तरफ से सुना ही नहीं दे मुझे अरे भाई उन्होंने आपको इंटेलिजेंट वेक्टी बोला है आपको कुछ और गाली थोड़ी दिये करें वो कह रहे हैं कि अगर कोई इलीजल कंस्रक्शन कर रहा है और साड़ाग पर दुकान लगा लेगा तो उसके लिए नोटिस देना जरूरी नहीं होता है अचा आप शैतान बोल रहे हैं ये परसनल कमेंट नहीं है आपस्प जो हैं संत है और दूसरा शैतान है ये कहां से आप लोग सर्टिफिकेट लेकर गूनते हैं बाई मुझे समझ में नहीं आता है देखा इनको बहाना चाहिए मेरे साथ डिबेट छोडने का आप लोगों को नहीं लग रहा कि आजकल कम डिबेट में आ रहा हूँ अरे इन समने मेरा बॉयकॉट कर रखा है कि रिजवान अगर डिबेट में आएगा तो हम नहीं आएंगे इतनी बुरी तरह हमारे कुर्ते का या हमारे पजामे का धागा खीशता है फिर दूसरा जाहिल पकड़ के बुलाया गया अब सुनो दूसरा जाहिल क्या कह रहा है यार सुनो खुश सुनो क्या कह रहा है इसको पता ही नहीं कि त्यागी का घर कहां है, उसकी लोकेशन क्या है, उस बिल्डिंग का स्ट्रक्चर क्या है, मैप क्या है, इसको यार जाहिल को कुछ नहीं पता, और ये डिबेट में आ जाते हैं, सुनो क्या बोला था? कि ये जो कारवाई हुई है न उसके त्यागी के खिलाफ ये कारवाई नहीं हुई तरीके से उसका पुरा मकान डाना चाहिए था उसके चज़े डाय जाएगा आपको सब्सक्राइटी के ग्राउंड फ्लोर है वह ग्राउंड फ्लोर का मकान डा देंगे मतलब कुछ लॉजिक सखाली कर देंगे और उपर से उपर से विल्डिंग गिर से क्या अरे भाई आठ छे आठ फ्लोर की बिल्डिंग है आप करें नीचे से माला काट जो सुनिये पिर खरगोन में लोगों के मतलब कुछ तोरी गई उन्हें तो जबिशा थोड़ी कट रहा है पिछला राम काट और बाकी छोड़ दिया मकान है सर जो इंक्रोच्मेंट है उसमें उसी के कारवाई होगी यही तो सरकार बेगभाव कर रही है इसमें तो बेगभाव हो रहा है सुसान जी आपको हसी आ रही है आप लोचिक ऐसा दे रहे हैं अंग्रेश साथ में क्या बोड़ी है ना कि उसक में पूरी से ग्राउन टार कर निकाल देना था बिलकुल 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 यह सील का दिया है अजी अजी जोकर जो लेंकर आँ मैं घए यह वह पोँचार रिजवान एमसाब एव उनको बोलने तो दीजे है रिजवान हमad बोली це से रिजवाने में तो इस टूर आपके सुना कह रहा है त्यागी का घर क्यों नहीं गिराया त्यागी का घर क्यों नहीं कराया रे इस जाहिल को कौन बताए कि वो मल्टी स्टोरेट थी समझाया मैंने एक बार नहीं दो दो बार समझाया कि अवैद और वैद मकान क्या होता है वैद मकान भी वैद होते हुए कभी कभ बिर भी अवैद बन जाता है अवैद भी तीन तरीके का होता है पहला वो तरीका होता है कि जमीन आपकी है आपने जो नक्ष़ा पास कराया उसके हिसाब से आपने घर का इंटर्नल स्ट्रक्टिR यानी अंधर के कमरे वरंडा वाश रूम किचिन नहीं बनवाया ये भी अवै माना जाता है लेकिन कमश्रिणी का माना जाता है एक अवैद होता है कि आपने नक्षा पास कराया उसी हिसाब से अपना भवन का निर्मान कराया लेकिन कुछ आगे छज्जे निकाल लिये गेट निकाल लिया दीवार निकाल ली वो भी अवैद होता है और एक तीसरे किसम का कि वो जमीन भी आपकी नहीं है आपने जवरन कब्जा करके वहाँ पर एक मकान बना लिया तो इन लोगों को जब ग्यान दो और जाहिल बोलो तो पूछते हैं कि किसको जाहिल बोल ले हो और फिर देखिए क्या कमेडी नाइट विद कपिल बनता है सुशान भाई फिर से आपके दर्शकों को समझा दूँ ये जो मेरा घर है ये मेरा ये वैद घर है वैद ये दर्शकों को समझा रहा हूँ लेकिन अगर ये LDA के नक्षे के हिसाब से नहीं बना है तो ये वैद होते हुए भी अवैद हो जाता है और यहां पर बुल्डोजर आके मेरा ये पूरा घर तोड सकता है अगर जो मेरे पिता जी ने LDA से नक्षा पास कराया था ये मकान उसके इसाब से नहीं बना है जो रिजिस्टर्ड सोसाइटी होती है उसमें ये प्रॉबलम नहीं आती है क्योंकि उनके रूल्स इतने स्ट्रिंजेंट होते हैं कि वो अपने कॉम्पलेक्स में कोई भी अवैड कंस्ट्रक्शन करके नहीं बेश सकते रंगरे जैसो को पहले एजुकेट करिए कि मामला होता क्या और वो समझते क्या हैं और जियाई भाई भाई जियाई भाई कोई हसने नहीं आता जब कौम की नुमाइंदगी करने वाले जाहिल आके टीवी पर बैगते हैं और ऐसी बाते करते हैं जो आठवी फेल बच्चा भी ना करे तो सिर्फ एक सूरत रहती है या हम सर पीट ले या हम हस लें हम सर नहीं पीटते हम हस लेते हैं किसी को समझाने से पहले डिवेट में ऐसे जाहिलों को समझाया करिए कि आके कौम की नाक जियाई साब इसमें भी आपको डाउट है कि बाकी पैसल किसको कहा जा रहा होगा जियाई साब बुलिए जियाई साब बूलिए जियाई साब कर सकते हो जो पत्थर बाज हैं उनका इलाज भी बहुत असान है लाठी डंडे बुल्डोजर से कर सकते हो पर इन लोगों का इलाज कैसे करोगे जो वाइट कॉलर भी कहलाते हैं ये इसलामिक स्कॉलर भी कहलाते हैं ये बुद्जीवी भी कहलाते हैं और डिबेट्स में आकर ऐसी चाहलत के नुमाईश पेश करते हैं जैहन बंदे मातरम, खुदा हाफिज